हम लगातार महिलाओं से बातचीत कर रहे हैं हमारी यही कोसिस है कि आप तक डेरा सच्चा सौधा का असली सच पहुचाया जाए नमस्कार मैम आपका नम मेरा हीально सोन हेंशन करता कि आम इतने पिस बालते हैं तो के पेचे पहुचा कारिन और है जो हमारे को पुछ पहुच्त अपर फिर्चा सब कारते हैं जब तो Jest आपको इतना किसी कोई प्रोब्लम होते कुछ भी होता है अगर हम याँ पे आ बीजाते ना तो महारा सारा दुख दर्द परशानी सब कुछ दूर हो झाती है विश्वास है आज आज आपको इसका क्या फारण है हमारी हर जाएज मांग पुरी होगी हो यहां से बच्पन से मारे पेरेंट्स हमा आप कहना है कि यहां हर तरीके की सेफटी महिलाओं को दीजाती है लेकिन बाहर मीडिया इसका पोज़ड दिखा रहा है तो इस बारे मैं आप क्या कहना चाहिए? यह मीडिया तो जहां से देखो वहां से गल्थ दिखाएगा अगर उनने वेश्याओं को यहां तक इतनी पद्वी दिर रही है तो क्या वो अपने बच्चों को गुडिया को ऐसे ही वो कर देंगे आपने भी एक सब्द इस्तेमाल में लिया वेश्या तो हमारे दर्सकों को थोड़ा एक्स प्लैंड करके बताईए कि किस तरीके से वेश्याओं को पिता जिने यहां लाए उनको अपनी बेटियों बनाया बेटियों किन लोग इतना दर्जा दिलाया यहां पर उन्होंने आश समाज को बहुत जाला जूड़ता है और हमारे को भी जूड़ता है हम तो कहते हैं हमारे पिता जल्द से जल्द यहां पर आएं आप अपने वीडियो दुआरा क्या मैसेज लोगों तक पहुशाना चाहते हैं कि जो यह दुनिया मीडिया की तरफ देखती है जैसे मीडिया है वैसी देख लेते हैं लेकिन हमारे गुरुजी ऐसा ही नहीं है बिल्कुल नहीं है 100% विश्वास अभी ऐसे नहीं है हम तो यह दुआ करते हैं मालिक आगे कि सजल्द से जल्द हमारे पिता जी आए और आगे अपने बच्चों के स्थर पर हाथ रखे और उनको आशिरव से एक महीला से बात कियो और जाना कि डेरा सच्चा सौधा का सच क्या है ऐसी ही सची खबरे देखने के लिए जुड़े रहे हैं देख आई के साथ धन्यावाद